कि नमस्कार साथियों तो हमारा जो टोपिक चला था औो गनित का एक ठोपिक चला था संख्या पदती सिस्टम नंबर सिस्टम चला था तो पहले वीडियो में कि नंपर सिस्टम होता यह नमपर सिष्टम को चार भगे नंबर पड़ा था अपने उसके अंदर हमने अध्यन किया था एक तीन तो हमने बढ़े नहीं थी क्योंकि आपर लेवल का नहीं था और पहला हमने अध्यन किया था decimal system के बारे में यह दस्मरोपढणाली क्या होती है इसके बारे में पढ़ा था और दस्मरोपढणाली के types पढ़े थे हम पढ़े थे संचा के बारे में संचाओं का वरगिगन क्या था इक तो था तो यह रील नंबर और एक था करते हैं जिसको कर चाए कर्सक्ते हैं जो एकजाम में नहीं हाने वाली ए ठीक है और अब रहा हम बाद करते हैं जो हमारे कंपेटिस्वीटस्त केजह को और ठीक है आएं मे अशारे का है है आए पड़ते हैं वास्त्विक संक्या के बारे में क्या करते हैं कलासिफिकेशन कलासिफिकेशन अफदा नंबर अफदे रियल नंबर याने वास्त्विक क्यों का वर्गी करन था वर्गी करन था मतलब इसको दो भागों में बजन किया था कि दो भागों में किया था पहला था इंटीजर नंबर और दूसरा था देसिमल नंबर हिंदी में क्या बोलते हैं इसको दस्मलाव संख्या इसको क्या बोलते हैं पुनाव संख्या ठीक है अब पढ़ते हैं इसके बारे में कि ये क्या होती है और ये क्या होती है तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे देसिमल नंबर दस्मलो संख्या के बारे में फिर पढ़ेंगे इसके इंटीजर नंबर पुनाव के बारे में तो हम पढ़ते हैं decimal number, ठीक है decimal संख्या, decimal संख्या पढ़ें नहीं, हम पढ़ रहे हैं, वास्तिक संख्या के अंदर, पहला टूपी पढ़ते हैं, decimal number, decimal number, यह मतलब, दसमल संख्या, दसमल संख्या बढ़ रहे हैं, दसमल संख्या का कितने type होते हैं, पहले type के बार के आन कि जानाँ देश को, जैसा एक उसका यह type हो गया, ठीक है, एक उसका यह type हो गया, ये किसका ये टाइफ हो गया है도 ये इसके थीन टाइप होते हैं एक दो थीन टाइपी उते हैं पोंड़ेद ही को कित के अंदर रख sic तो अब इसका अभी करतें हैंpe दो भगों में अधीकर पहला है से ये सिंदूनमर दूसरा हुता है नॉन रेपेटिंग नमबर अब बात करते हैं रेपेटिंग नमबर Sit merchandald ρिपीटिंग मतलब बार कि ररा यानी पुन्हरावरत May कि पुन्हरावर्ति योई उसे पुन्हरावर्ति वाली संख्यायें और नॉन रेपेटिंग ने हो, अब हम पढ़ते हैं कि पुन्रावर्ती वाली संखे कौन से होती है, जैसे ये संख्या है, ये संख्या है, इसकी बार बार क्या हो रही है, पुन्रावर्ती हो रही है, तो ये क्या है, एक repeating number है, ठीक है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी सकते हैं, ठीक है, अब ब मैं जिसके पुर्मरवर्ति नहीं होती है उसे रहते हैं अब इसके बारों ही यह हम करते हैं तो जिसके पुरुरावर्ति होती है जिसको बार बार रोसन के आदिए पनरावरती होती है उसको क्या कहते हैं एसांत बोदते हैं एसांत दस्मलोसन क्या एसांत दस्मलोसन क्या यानि एसांत दस्मलोसन क्या होती है ठीक है जो बार बार आती रहती है अब इसके बारे में पढ़ते हैं कि ऐसांत दस्मरों शे कहते हैं ऐसांत दस्मरों मतलब यानि पुनर रिपिटिंग नमबर यानि परीमे संख्या परीमे संख्या इस रिपिटिंग नमबर को परीमे संख्या भी कहते हैं कैसे कहते हैं इसके बारे में पढ़े हैं रिपीटिंग नंबर को क्या करते हैं? अपने बताया कि मैंने क्या प्रीमे नंबर, प्रीमे सिन क्या है? प्रीमे सिन क्या है? यानि रेस इसनलिस में क्या होते हैं? रेसलन नंबर रेसलन नंबर रोलें किसको? प्रीमे सिन क्या ही कौनसी होती है? कि इसके बारे में बंगते हैं प्रिमेशन क्या वो होती है जिसको पीवटां क्यू के रूप में लिख सकें ठीक है और जहां पर क्यू क्या नहीं होना चीए जीओ नहीं होना चीए एक तो इसकी ये सर्थ होती है ठीक है और इसके गौननखंड भी नहीं होते हैं गौननखंड ने किये चाह सब्सक्राइब बहुत दियां प्रवासा हो रहा है इसकी एक प्रवासा है कि दस्मलो दूसी प्रवासा है अंक के बाद शंखिया की बार बार पुन्रावर्थी होती हो उसे क्या कहेंगे उसे कहेंगे प्रीमेशन क्या रियस्न नम्बर जेस्न नम्बर ठीक है बार बार पुन्रावर्थी हो रही है तो यह इसको कैसे लिख सकते हैं इससे क्या रूण दो बटा तीन की तीक है इसको दो बटा तीन की रुप में तो मैंने बताया है नहीं दो बटा तीन क्या प्रीमेसिंग क्या है अब बात करते है एक बात करते हैं कि प्रीमेसिंग क्या के एक्जामबर देखते हैं जिससे कि प्रीमेसिंग क्या क्या है जिससे बता हूँ एक प्रीमेसिंग क्या है दो प्रीमेसिंग क्या है चार प्रीमेसिंग क्या है दो प्रीमेस क्या है 22 बाटा साथ प्रिमेसिंग क्या है यह ज़िए अनन्त तक प्रिमेसिंग क्या होती है पढ़ दिया हमने प्रिमेसिंग क्या होती है अब प्रिमेसिंग क्या होती है अब प्रिमेसिंग क्या है अब एक बार और होती है प्रिमेसिंग क्या है अब प्रिमेसिंग क्या है अ non repeating number तुम्न आगर थे नहीं उसे क्या कहेंगे everyday में संग्या everyday में संग्याँ इंग्लिस में क्या कहते हैं irrational number इसको इंग्लिष में ठीक है, प्रिमें सिंगे कौन से होती है ? एक प्रिमें सिंगें कहीं थी इसको हम पी बंटा फ्रीक के रूप में नहीं लिख सकते है ? एक वो सिंगें जिसका अंत निश्यत को जिसका आंत निश्यत हो यानि जिस संक्यां के क्या नहीं किया जा सकते हैं गोनन खट नहीं किया जा सकते हैं जिस संक्यां के गोनन खट स्वरी आपे मैं आपको बदा रहा हूँ कि जिस संक्यां का मतलब हम आंत नहीं हो ठीक है कौन कोंची हैonal करें इस्यांप्रोर नेंगे बनाता है इस वे कौणकि रूप मोई के रोपे Yeah ना और एक रूड तीन हो Gई आल यह क्या है j a करियों सब अब बात करते हैं हमारे गणित में और सलता है क्या होता है आपने कभी गणित में पाई का नाम सुना है अब बता हो पाई प्रिमेसिंग क्या है इसके बारे नहीं तो इसके बारे में हदेन के रहें कि पाई प्रिमेसिंग क्या है या नहीं तो पाई कमान कितना होता है 22 वटा शाहत होता है अब आप ले सकते हैं कि पी वटा क्यों मेरिक रहे हैं इसको तो यह क्या है प्रीमेसिंग क्या है ठीक है इस कमान कितना था पाई कमान 3.14 ऐसे होते होता है ठीक है मैं आपको यहां में बार बताना साहता हूं कि यह पाई का व व्यापक मान नहीं है क्यों क्योंकि अब तर कि पाई का मानों को पचेतर अजार पचेतर अजार डिजिट के रूप में मान निकाले जा चुके हैं अब तक πाई के 55,000 डिजिक भी निकाले जा चुके हैं पाई का कोई अवी तक साहिमान नहीं है तो इसको हम नहीं करेंगे यानि पाई क्या है? एक एपरी मेश संख्या है ठीक है? एपरी मेश संख्या होता है इसको इंग्लिस में आपको बताया इंग्लिस में क्या बोलते हैं अब क्रोड़ी से सचा करते हैं इस पर कैसे क्यूशन पूचे जाते हैं इसके बारे में सचा करते हैं कैसे किशन पूचें को सब्कूरों के बारे में जानते हैं कुछ तट्य निकालते। पर्मय अन्चया के बारे में उसके बड़ाईगी मे कर दो प्राक्रीत संचये होती है न news सबी क्या होती है? परीमे संचा होती है संचा होती है एक पहला पत्तिह SER दूसरी बात परीमे संचा का योग वर गुनानखंड factor क्या होते हैं? परीमे संचा होते हैं यानि रेशन लंबर होते हैं तीसरी बात परीमे संख्या परीमे संख्या यानि रेशन लेशन लंबर वैर रेशनल लंबर रेशनल लंबर का योग योग वैर गुनेन के फैक्टर क्या होगे? है इसके ततते हैं है जब वो करते हैं तो हमकरे सांथिया इन नंबराइगी एक इसके बार कंवे पर्सों in गई बार हम क्योंशन देखते हैं तो इसे लिख्वाई मिल जाता है चल्छे पहले किसन बात करते हैं A वै b के बीज परीमे संख्या प्रीमे संख्या गयात करो कितनी होगी यह पुचलत है कितनी होती है तो कैसे निकाड़ोगी इसके लिए एक आपको मतलब है बार सोतनी पड़ेगी ठोड़ी सी ए और बी की विच्ट में प्रिमें से क्या निकालती है तो नॉर्मली क्या लेते हैं नॉर्मली एक्षम क्या लेते हैं आधने अगर आप उसको प्यारो लें और ऑज़ें लिए सब्सक्राइ curry क्या पर एक के साथ के लिए और यहां पर क्या रही हो इसको मन है न, उसको हमयसा challenge करते हो okay? ठीक है , chance k के माणब यहां पर नीए एक, दो,तीन, चार, पांच, कैसे कर दोगे , आपको बता हूं , e हमारे पास माण लो 1 है , और b हमारे पास 2 है , ठीक है , यह तो हो गया , तीक है , अब यहां पर किय रिवाद हो , इसके माणव में CHANCE कर देजाओ आब , ठीक है , छान्स करते जाओ, एक के बस्तान के रख तो, एक兩 तो रख दिया, एक इंटू 2 प्लस दू वाटा 2 तो यह क्या हुआ? चार वाटा 2 síimize इस प्रकार क्या है? इस हम अन्न तक ज्याद की क्यात कर सकते हैं? किए और बी के बीच पर ने से जाए कितनी होती है अनंत होती है कि अगर अगरा कृसं पड़ते हैं इसके आगरे बीचि अपरी में कितनी होती हैं कितनी होती है इसके बारों अन्द करें एक साधानतर नौर्मल एकार ले इसे लिए यहां लाँ पर एक मान एक रख देते हैं और भी मान आप रख दो चाहर लोत है इसको बढ़ अब इसको मनुत दो नहीं है इसको मनुत दो नहीं है लोता है अब आपको बताते हैं कि दो है दो आ गया है तो दो क्या है एक प्रिमेसिंग क्या है नहीं हो सकती इस यहां पे दूसरा रूल लग होगा वो कौन सा यहां पर ऐसा गरो आ भी टीक है इसको ऐसे लिख दो कैसे चेना गया और यहां पर एक इंडू चार्ड तो तीन जाघ यह क्या है कि प्रिमेसिंग इसरदार एक यह आर डी सिर्भी ने तूम ने के बारे नियुक्त है अब हमारा प्रेमिantic के क्या ठिक है हम ने अदिया था तसमलोशं के 12 संख्या वारे पारें थे 1710 के हमने बढ़े है 528 तो 2 संख्या हमारे सामने ही यह लिए हमने भी था email सां्थ दसमरों संकह और सांथ दसमरों संकह कोंसी होती है ? सांथ दसमरों संकह कोई क Computer का भी कहते है गयम के आच लिगा इस वीडियो में बताया और पृर इंड नॉन खेम नमबर यानि सांंथ सांत दसमरों संकह के बारे में हम sırपे में आप में को बताया ओнов reopening इस बढ़ Taylor जन नंबर लिंग लिए इन सिर नंबर बढ़े थैं ये जल यांण वाचन क्या हूं याह होती है पहले तरका कुछ उसकी वासा नीक भुष्टयय क्या प्रुणाग संक्या क्या होती हैं, प्रुणाग संक्या होती हैं, वो संक्या हैं जिसे हम धनात्मक और रिनात्मक चिनों के अंदर वेफ्ट कर सकें, धनात्मक चिनों के अंदर उसे दसाया जा सकें, उसे क्या कहेंगें, अपन क्या कहेंगें, उसे कहेंगें हम प्रुणाग स संझ्या यानि वो संख्या जिसे धनात्मक और रिनात्मक नकारात्मक से चिनों के अंदर क्या कर सकें प्रदस्चित कर सकें उसे क्या कहेंगे ऊपन पुणात्य सब्सक्राइब करते हैं अपर बात करते हैं तो रीयल नमर्में पढ़ रहे हैं तो और यह अब आधा पर गोंधिक रहे हैं नहीं है जिसके दृत सभ्सक्राइब और में यह बठो है यह पर अब को बता एंख से अ ठीक है ऐसे दर्शाद हिया यह प्लस वाली होगी यह माइनस वाली होगी अब बात करते हैं इसके उतर कि वास्टिक संक्यां कि यह जो इस रिखा पर विद्यमान है तो हमने प्रणाख संक्या प्रणाख संक्या और धनात्मक और रिनात्मक आथा धनात्मक कौन से होती है अब यहां पर पढ़ते हैं धनात्मक कौन से संक्या होती है तो यहां पर पढ़ते हैं यह कौन सी है धनात्मक संक्या इसे कहते हैं धनात्मक प्रणाख यानि पॉजिट पोजिटिव इंटीजर नमबर ठीक है पोजिटिव इंटीजर नमबर ठीक है पोजिटिव इंटीजर नमबर बलते हैं इसको और यह क्या है यह है नेगेटिव इंटीजर नमबर ठीक है हो गया यानि नकारातमा बुणार ठीक है अब बात करते हैं यह क्या जीर हो धनात्मक है यह ने नॉखम कर और how ष्यक्राश को मैं आपको बढ़ेंगे तो मैं आपको बदाता हूं जीरो यहां पर बिलस में यह आप ढ developed count ओर धनात्मक है और नहीं नकारात्म यह नहीं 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 डेक्टिव इंटीजर है अब पढ़ते हैं अपन इसके बारे में तो इसके बार में थोड़ी सी जानकारी बता देते हैं आपको पहले से कि यह आपको दिख रही है यह क्या है किया कि यह कई इसको किस कि प्राकृत संख्या है पता लगए आपको प्राकृत संख्या इए अगर प्राकृत संख्या में अगर 0 सामिल करते हैं स्की बढ़ने कि प्राक्रिष आँभां पॉन संख्यान कुल्न क्या बोन बढ़नी त्यिक डो दीज़ाइँ इसी करने डिल्स dolιο सब्सक्राइग वैस्छ आपने क्या है तो यह क्या है एक भूल नंबर है ठीक है इसके बारे में अगे ज्यादा दीटेल के बारे में पढ़ने के लिए हम अगले वीडियो में देद करेंगी और हमने पढ़ दिया आज पुनासन क्या होती है प्राक्रिशन क्या होती है और यह पढ़ा है प्राक्रिशन क्या होती है और वोल नंबर संखुन संख्या क्या होती है बात्विक संख्या क्या होती है इंटिशन नंबर क्या होते है इसको कितने भागों में डिवाडे संख्या गया है इसके बारे में अध्रिंग क्या है अगले वीडियो में बढ़ेंग कौन से होती है इसके बारे में अगले वीडियो मत लेंगे और यह तो हमने पढ़किया इतना आपको बताई है कि अगर इसमें कोई प्रोब्लम आपको नजर आती है तो मुझे नीचे जो कमेंट वोक्स कि इपनी इसमें आप लिख सकते हो कि इसमें यह प्रोब्लम है कहां मेरा अक्षन है कि गनित को जीरो से लेके बढ़ेंगे अपने यानि बेस मस्बूत होगा ना तो हम गनित को हर एक स्वाल आसा नहीं से कर सकते हैं मैं यहां को बिच्चि बता रहा हूं घृण के वह आपको बनौण कोंशी। आप सब बढ़ते आयों कामपीटिश्ञ की मतलब है आपको पुरा सबसी लिए क्या चीजान verdad कि ऐसी चिजे आती आता है तो सब में और चलेस्का की मतलब कर लिकिन कई जिन्दगी में कभी गनित दे सा को्य सब्जक्टिशन नहीं है..दो इसको पढ़ने में जितना आनन्द आता है.. तो हम आगले वीडियो में इसका अधम करेंगे और जैकी सबस्ति होँदくना.. तो कई संख्या और आहिं है हमारी बीच में तो इस प्रकार आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और इसको लाइक करते रहें अगर मेरे मेरे इस वीडियो बनाने में कोई दूंटिया आपको नजर आ रही है तो आप जो टिपनी वक्स है नीचे कमेंट बॉक्स है उसमें आप मुझे अपने नोलेज के बारे में आपने जो कमिया देखी इस मेरे बताने में उसको में को जोर आवबत कराएं ताकि मुझे भी कुछ नए सीखने है कोई गंदा आपने आपने प्रफेक्ट होता नहीं है ये आप जानते हो तो साथियों आज की इस वीडियो के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद आगले वीडियो मेलते है तो जहें जखारगा